Hello YouTubers and tech lovers out there, Kshitij Kumar again here from Horizon Tech for you. और Horizon Tech for You के आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं SATA के बारे में, serial ATA, serial advance technology attachment, ठीक है, SATA का फुल फॉर्म। तो आज मैं आपको समझाऊंगा कि SATA protocol क्या है, SATA interface क्या होता है, उसके साथ जो प्रोटोकॉल नया लॉन्च हुआ AHCI advance host controller interface, ये सब क्या है, और SATA के जो डिफरेंट डिफरेंट रिवीजन हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। उन सब की जो मैक्सिमम स्पीड है और जो एक्चुअल स्पीड है जो उसमें मिलती है रियल वर्ल्ड प्रैक्टिकल में क्या डिफरेंस है, जो थियोरेटिकल स्पीड वहाँ पे मेंशन होती है और रियल में जब आप उसे उस पर्टिकुलर इंटरफेस पे उस ड्राइव को कनेक्ट करते हो SATA ड्राइव्स को, तो वहाँ पे आपको क्या स्पीड मिलेगी, एज वेल एज उसके जो एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस, आज सब कुछ यहाँ पे हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले SATA को अच्छे से समझने के लिए आपको पेटा क्या है वो पता होना चाहिए। तो अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है पैरेलल ATA, यहाँ पे बात होने वाली है serial ata की, लेकिन उससे पहले आपको पैरेलल ATA क्या है वो समझना पड़ेगा, as well as data transmission modes, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है जब इस प्रकार के हम वीडियोस बनाते हैं, एज वेल एज आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि ये जो ट्रांसमिशन है वो किस प्रकार का ट्रांसमिशन है। कोई भी इंटरफेस है, चाहे कंप्यूटर का कोई भी इंटरफेस ले लो, यूएसबी की बात करें हम, SATA की बात करें, पेटा की बात करें, कोई भी और कोई भी इंटरफेस हो, वहाँ पे कहीं ना कहीं इन सब में ट्रांसफ़र होने वाला है डेटा। डेटा ही यहाँ से वहाँ जाएगा, ठीक है, चाहे वो किसी भी कम्युनिकेशन मेथड से या किसी भी ट्रांसमिशन मोड से जा रहा हो, लेकिन आपको किसी भी इंटरफेस को या पूरे कंप्यूटर को, मैंने डेटा ट्रांसमिशन मोड वाले वीडियो में भी कहा था, अगर आपको कंप्यूटर को डिटेल में अच्छे से समझना है तो आपको ये जो सारे के सारे डेटा ट्रांसमिशन मोड्स हैं उसको अच्छे से समझना पड़ेगा, तभी आपको ये जो अलग-अलग इंटरफेस है और एक की बुराई या एक की अच्छाई या उसका जो डिसएडवांटेज है और दूसरे में क्या एडवांटेज मिलेगा, वो सब अच्छे से समझ में आएगा। तो डेटा ट्रांसमिशन मोड्स वाला वीडियो देख लीजिए SATA को अच्छे से समझने के लिए, एज वेल एज पेटा जो पैरेलल ATA है, IDE जिसमें मैंने समझाया था, वो समझ लीजिए, ठीक है। तो वो आपने वीडियो देखा होगा, अगर हमारे सब्सक्राइबर हो तो डेफिनेटली वो वीडियो देखा होगा आपने, और नहीं देखा है तो देख लीजिए। तो उस वीडियो में मैंने समझाया था कि पेटा क्या है। तो जो सबसे पहला इंटरफेस है हार्ड ड्राइव का, बिल्कुल ओल्ड स्कूल, सबसे पुराना, सबसे पहला इंटरफेस जो हम यूज़ किया करते थे अर्ली कंप्यूटर्स में, और उस वीडियो में मैंने कहा भी था कि जिसने नाइन्टीज़ में कंप्यूटर यूज़ किया है या अर्ली 2000 में भी जिसने कंप्यूटर यूज़ किया है, 2001 2 3 तक भी, उसने कहीं ना कहीं पेटा का यूज़ किया होगा और IDE जो प्रोटोकॉल है उसका यूज़ किया होगा। तो उसमें बहुत सारी कमियाँ थी, ठीक है। सबसे पहली जो कमी थी वो तो सबसे बड़ी और सबसे मेन कमी जो मेरे जैसे यूज़र्स को सबसे ज़्यादा लगती है वो थी स्पीड। उसमें ज़्यादा स्पीड नहीं मिल सकती थी, क्योंकि वहाँ पे सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज था या ड्रॉबैक कह लीजिए वो ये था कि वहाँ पे उस प्रोटोकॉल का जो नाम है वही सजेस्ट करता है पैरेलल एटीए। तो वहाँ पे डेटा सारा का सारा पैरेलली ट्रांसफ़र किया जाता था। तो उसकी वजह से जहाँ भी जहाँ भी कहीं भी पैरेलल ट्रांसमिशन होता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, वहाँ पे आप अगर फ्रिक्वेंसी को बढ़ाने की कोशिश करते हो, और डेफिनेटली हमें फ्रिक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि हमें ज़्यादा स्पीड चाहिए, जब भी फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे डेटा के जो करप्शन और लेटेंसी के चांसेस है वो बहुत बढ़ जाते हैं। ओवरऑल लेटेंसीज बढ़ जाती हैं तो स्पीड बढ़ ही नहीं पाती, ठीक है। फ्रीक्वेंसी हम बढ़ा देंगे उसके साथ साथ लेटेंसी भी बढ़ेगी, तो ओवरऑल जो डेटा ट्रांसफ़र रेट है जो हमें मेगाबाइट्स या गीगाबाइट्स में जो भी हमें चाहिए मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा। ओवरऑल जो ट्रांसफ़र रेट है वो वहीं पे वहीं के वहीं या उसे उससे थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, वहीं पे एक स्टक हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए ये जो सारी उसमें कमियाँ थी बहुत सारी, इसके अलावा भी बहुत सारी कमियाँ थी पैरेलल एटीए में। केबल जो था, इंटरफेस था बहुत मोटा था, बहुत मोटा केबल था, एयर फ्लो में बहुत परेशानी आती थी, मास्टर स्लेव के सेटिंग चेंज करने पड़ते। वो वीडियो अच्छे से देखोगे, पूरा दस मिनट मैंने यही समझाया है तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और सबसे बड़ा जो उसका डिसएडवांटेज था वो ये था कि वहाँ पर ज़्यादा स्पीड नहीं मिलती थी। तो इन सबको दूर करके पैरेलल एटीए को हटा के उस इंटरफेस को पूरा रिप्लेस करके एक नया इंटरफेस डिज़ाइन किया गया, ठीक है। 2003 में इसे लॉन्च किया गया जिसका नाम है serial ata. तो इसका नाम ही सजेस्ट करता है कि इसमें डेटा सीरियली ट्रांसफ़र होने लगा, तो वो जो लेटेंसी के और करप्शन, डेटा करप्शन के जो इश्यू आते थे वो ख़त्म कर दिए गए, स्पीड हमें ज़्यादा मिलने लगी। वहाँ पे जो पेटा था उसका जो लास्ट वर्जन था उसकी जो मैक्सिमम स्पीड थी वो थी 133 मेगाबाइट्स पर सेकेंड, वो भी थ्योरीज में। प्रैक्टिकल वर्ल्ड में कभी भी ये थ्योरी का और प्रैक्टिकल का जो एक वॉर है वो हमेशा चलता रहेगा। थ्योरीज में जो स्पीड दिखाई जाती है वो रियल वर्ल्ड में नहीं मिलती है, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई पेटा ड्राइव भी है और आप उस पेटा का जो लास्ट वर्जन है उस पर आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है, आईडीई पे, तो भी आपको 133 मेगाबाइट्स पर सेकंड कभी नहीं मिलेगी, ठीक है। तो उसकी मैक्सिमम जो स्पीड थी वो राउंड अराउंड पेटा ड्राइव अगर किसने यूज़ की होगी उस ज़माने में तो उसको पता होगा कि वो मैक्सिमम से मैक्सिमम 80 से 70 80 के बीच में ही रहती थी, ठीक है। 100 भी क्रॉस नहीं किया था। मेरे पास उस वक्त जो हार्ड ड्राइव थी मैंने भी यूज़ किया है, तो मैंने नहीं देखा था कि उसमें मैक्सिमम 70 से बियॉन्ड भी कोई हार्ड ड्राइव अचीव कर पाती थी, ठीक है। तो 133 मेगाबाइट तो ऑन थियोरीज थी उसका जो लास्ट प्रोटोकॉल था। तो ये सब कुछ हटा के sata को लॉन्च किया गया। वहाँ पे कनेक्टर sata में अब बहुत सारे Advantages हो गए, जो पेटा के जो सारे के सारे डिसएडवांटेजेस थे, जो वहाँ पे कमियाँ थी, उन सबको दूर कर दिया गया। सबसे पहला जो इंप्रूवमेंट हुआ वो था सीरियल ट्रांसमिशन, पैरेलल ट्रांसमिशन को छोड़ दिया, तो ये जो करप्शन के, लेटेंसी के जो इश्यूज थे वो दूर हो गए। फ्रिक्वेंसी हम इंक्रीज़ कर सकते हैं और फ्रिक्वेंसी हमें इंक्रीज़ करनी ही थी, इसीलिए हमने sata डिज़ाइन किया। sata में स्पीड बढ़ गई। अब sata के अलग अलग वर्जन में समझाऊंगा तब आपको समझ में आएगा कि उसमें कितनी स्पीड मिलती है, लेकिन ओवरऑल स्पीड में इंप्रूवमेंट बहुत हुआ, ठीक है। तो sata में इंप्रूवमेंट हुआ, स्पीड बढ़ने लगी, सीरियल ट्रांसमिशन होने लगा, एज वेल एज उसका जो कनेक्टर है, जो पिछला वाला कनेक्टर था पेटा का बहुत मोटा था, केबल भी बहुत मोटा था। sata में ऐसा नहीं है क्योंकि वहाँ पे कनेक्टर मोटा था, इसका रीज़न यही था कि पैरेलल ट्रांसमिशन होता था, लेकिन sata में सीरियल ट्रांसमिशन होता है, तो वो जो केबल है वो भी बिल्कुल छोटा हो गया, कनेक्टर भी बिल्कुल छोटा हो गया, तो ये एडवांटेज है। एज वेल एज जो एयर फ्लो में प्रॉब्लम आते थे वो भी सब हट गए, जो पूरा कंप्यूटर का केस है, जो टेम्परेचर है वो भी सही रहने लगा।
एज वेल एज जो वो मास्टर स्लेव के सेटिंग करने पड़ते थे वो अब हमें फिजिकली नहीं करने पड़ते। पेटा में क्या होता था, फिजिकली भी वहाँ पे हमें सेटिंग्स करने पड़ते थे, जंपर के सेटिंग्स करने पड़ते थे, एज वेल एज बायोस में भी करने पड़ते थे। अब SATA के साथ क्या हो गया कि फिजिकली ऐसे कोई सेटिंग करने की जरूरत नहीं है, तो आपको केस को खोलना भी नहीं पड़ेगा कभी, लेकिन आपको बायोस में सेटिंग करना पड़ेगा, जो मैं अपनी बूट डिवाइस की प्रायोरिटी में ऑलरेडी समझा चुका हूँ, ठीक है। तो ये बहुत सारे एडवांटेजेस मिल गए पेटा पेटा के मुकाबले। तो पेटा को टोटली आउटडेटेड करके 2003 में SATA रिलीज़ कर दिया गया ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है, सब सारे कंप्यूटर कम्युनिटी में सबको यूज़ करने के लिए। अब SATA के, ये तो SATA की एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई है, SATA है क्या, serial ata, ठीक है। आपने देखा होगा आपके कंप्यूटर्स में, आपकी अभी की जो सारी की, अब, अब आज के टाइम में पेटा कहीं भी अवेलेबल नहीं है, मैंने उस वीडियो में भी कहा था। आज की जितनी भी आपके पास हार्ड ड्राइव है, एस एस डी है, एस एस एच डी है, और इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई ड्राइव है, ऑप्टिकल ड्राइव है, C D, D V D, Blu ray, जितनी भी ड्राइव्स है, ये सारी की सारी आज SATA इंटरफेस में आती है। और मदरबोर्ड पे भी जितने इंटरफेसेस होते हैं इन सारी ड्राइव्स को कनेक्ट करने के लिए, वो भी SATA इंटरफेस होते हैं, ठीक है। अब SATA के अलग अलग रिवीजन की बात करते हैं, अलग अलग जो वर्जन है SATA के। इस वीडियो में मैं SATA के जो तीन वर्जन है वही समझाऊंगा। SATA के वर्जन, sata express की, एम SATA की या ई SATA की, यहाँ पे कोई बात नहीं होगी, एम डॉट टू की, वो जो सारे के सारे हैं वो किसी और वीडियो में समझाऊंगा। यहाँ पे अगर सारे के सारे मैं कवर करूँगा, ऑफकोर्स ये भी SATA के ही पार्ट है, एम SATA है या sata express है, ये सब SATA के ही वर्जन है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर आपको समझाऊंगा तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पर जो SATA है, मेन SATA, ओरिजिनल SATA, उसके जो तीन अलग अलग वर्जन है वो मैं आज यहाँ पे आपको समझाऊंगा, और sata express और वो सब किसी और वीडियो में समझाऊंगा। तो सबसे पहला SATA का जो वर्जन है जिसका नाम है SATA 1। अब ये एक आपको ध्यान रखना है, जहाँ पे लिखा हुआ है SATA 1 मतलब वो प्रोटोकॉल का नंबर है, SATA 2 मतलब वो प्रोटोकॉल का नंबर है, और SATA 3 तो 3 वो जो है प्रोटोकॉल का नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारा कन्फ्यूजन है, अभी आगे समझाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। तो SATA 1 जो 2003 में रिलीज़ किया गया, उसकी जो थियोरेटिकल मैक्सिमम बैंडविड्थ थी वो थी 1.5 गीगा बिट्स पर सेकेंड। यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये सारी की सारी जो स्पीड्स है और ये जो सारा डेटा ट्रांसफर रेट्स है वो अगर आपको अच्छे से समझना है तो आपको कंप्यूटर डेटा यूनिट्स का क्रिस्टल क्लियर आइडिया होना चाहिए, ठीक है। बिट्स और बाइट्स में अगर आपको डिफरेंस नहीं पता है और उसके अलावा भी जो सारे यूनिट्स है K B, M B, G B, T B, ये सब नहीं पता है तो आपको वो वीडियो पहले देखना पड़ेगा। उसके बाद ही ये सारे के सारे SATA के अलग अलग version as well as computer में कहीं भी अलग अलग डिफरेंट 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 इंटरफेस को आप समझोगे, उसकी जो स्पीड्स है उसको अच्छे से समझना है तो ये सब आपको पता होना चाहिए। तो SATA 1 की जो मैक्सिमम स्पीड थी वो थी 1.5 गीगा बिट्स पर सेकेंड, और उसको अगर आप एग्जैक्टली बाइट में ट्रांसफर करो तो वन बनेगा 192 मेगा बाइट्स पर सेकेंड। लेकिन रियल वर्ल्ड में ऐसा होता नहीं है, इसलिए मैंने वीडियो के बिगिनिंग में कहा था कि ये जो डिफरेंसेस है वो मैं समझाऊंगा और इश्यूज़ क्या है। तो रियल वर्ल्ड में अगर आप कोई, आपके पास अगर कोई SATA 1 ड्राइव है और SATA 1 इंटरफेस पे अगर आप उसे कनेक्ट करते हो तो वहाँ पे आपको वन उसकी जो मैक्सिमम स्पीड है, ये ये यहाँ पे मैं जो आपको समझा रहा हूँ वो SATA समझा रहा हूँ, एज वेल एज उसके जो अलग अलग स्टैंडर्ड्स हैं उन उनमें उनकी जो टेक्निकलिटीज़ है वो समझा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि अगर आपके पास SATA 1 ड्राइव होगी तो आपको इतनी स्पीड मिलेगी, ठीक है, ऐसा नहीं होता कभी भी रियल वर्ल्ड में, आपको भी पता होगा। तो ये जो स्पीड्स है वो ऑन थियोरीज है, ऑन पेपर्स है, 1.5 गीगाबिट्स पर सेकंड, 192 मेगाबाइट्स पर सेकंड, लेकिन रियल वर्ल्ड में मैक्सिमम SATA 1 जो प्रोटोकॉल है या SATA 1 जो इंटरफेस है वो अचीव कर पाता है 150 मेगाबाइट्स पर सेकंड। और SATA के साथ साथ एक नया प्रोटोकॉल भी लॉन्च किया गया जो मैंने बिल्कुल बिगिनिंग में मेंशन किया, AHCI। जो पुराना इंटरफेस था पेटा पैरेलल ATA, उसके साथ IDE यूज़ होता था, इसीलिए आप कहीं ना कहीं ये भी यूज़र्स को बहुत कन्फ्यूजन है। कुछ जो वो पेटा ड्राइव्स होती थी उसको पेटा ड्राइव कंसिडर किया जाता था, कुछ लोग उसे पाटा ड्राइव कहते थे, पेटा ड्राइव कहते थे, और इसके अलावा IDE ड्राइव्स भी कहते थे। तो पेटा है वो इंटरफेस है और IDE है वो प्रोटोकॉल है। तो इन दोनों को हटा के SATA में नया इंटरफेस भी डिज़ाइन किया गया, नया इंटरफेस लॉन्च किया, इसके साथ साथ एक नया प्रोटोकॉल भी लॉन्च किया AHCI। तो अगर आपके पास कोई SATA ड्राइव है, उसको आप SATA इंटरफेस पे चला रहे हो, तो बायोस में आपको जो प्रोटोकॉल चूज़ करना होता है, बहुत सारे वीडियोज़ में बता चुका हूँ, वहाँ पे आपको AHCI ही रखना है ताकि आप उस SATA ड्राइव का मैक्सिमम परफॉर्मेंस जो एडवांटेज है वो अचीव कर पाओ, ठीक है, उस, उसका अच्छे से मज़ा ले पाओ उस ड्राइव का, जो, जो जितनी कैपेबल है वो ड्राइव उतना आप परफॉर्मेंस अचीव कर पाओ। ये से, ये SSD के साथ, SSD की जब बात होती है, अभी आगे हम बात करेंगे, तब ये जो पॉइंट है, ये प्रोटोकॉल वाला पॉइंट, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अपने बहुत सारे वीडियोज़ में मैं कह चुका हूँ, फिर भी कहीं ना कहीं यूज़र इसको इग्नोर कर देते हैं या नहीं पता होता, और बहुत बार नए यूज़र्स भी इस वीडियो को देखते हैं, तो उन लोगों के लिए फिर से मैं बता देता हूँ कि अगर आप कोई SATA ड्राइव यूज़ कर रहे हो और स्पेशली SSD यूज़ कर रहे हो, तो आपको बायोस में जो प्रोटोकॉल होता है SATA ड्राइव्स का वो चूज़ करना है AHCI। डिफ़ॉल्ट जो बायोस में होगा वो IDE होगा। अगर आप नया मदरबोर्ड खरीद के लाओगे और सिस्टम बनाओगे या कंप्यूटर पूरा खरीद के लाओगे मार्केट से, तो वहाँ पे जो बायोस में डिफ़ॉल्ट बायोस होगा उसमें जो सेट, सेटिंग्स में जाके देखोगे तो वहाँ पे IDE सिलेक्टेड होगा, वहाँ पे आपको करना है AHCI। तो AHCI और SATA एक दूसरे के साथ अच्छे से वर्क करते हैं, और IDE और पेटा है, अगर आपके पास कोई पेटा ड्राइव है तो वहाँ पे डेफिनेटली IDE होगा ही, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं SATA 2 की। SATA 1 आपको समझ में आ गया, 1.5 गीगाबिट्स पर सेकंड, 192 मेगाबाइट्स पर सेकंड और प्रैक्टिकली 150 मेगाबाइट्स पर सेकंड, ठीक है। ये इसकी स्पीड्स है, ये मैक्सिमम स्पीड है इसकी 150। मैंने नहीं देखा किसी भी SATA 1 ड्राइव को 150 से बियॉन्ड भी जाते हुए, तो ये 150 मेगाबाइट्स पर सेकंड ये मैक्सिमम स्पीड है उसकी, ठीक है। उसके बाद SATA 1 में भी कुछ ना कुछ कमी थी। सबसे बड़ी जो कमी थी वो तो धीरे धीरे सामने आने लगी, जो लगी हमें स्पीड, क्योंकि अगर हम पेटा की बात करें तो उसकी जो स्पीड थी वो थी 133 मेगाबाइट्स पर सेकंड, उसका जो आखिरी वर्जन था। और SATA 1 में बहुत सारे इंप्रूवमेंट हुए, केबल छोटा हो गया, कनेक्टर छोटा हो गया, ठीक है, सीरियली ट्रांसफर होने लगा, लेकिन स्पीड्स में इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं मिला, क्योंकि 133 मेगाबाइट से लेके हम 150 तक पहुंचे थे, तो इतना ज़्यादा थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है, लेकिन इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है। और ये जो कनेक्टर था SATA 1 का वो इतना ज़्यादा मजबूत नहीं था, ठीक है, तो फ्रेजाइल था, बहुत फ्रेजाइल था। अगर किसी ने SATA 1 यूज़ किया होगा तो उसको पता होगा। और पिछले वीडियो में भी जब मैंने SATA टू पेटा कन्वर्टर की बात की थी तो उसमें मैंने कहा था कि ये जो ये जो इंटरफेस आपको मिलेगा SATA का वो SATA 1 होगा, तो बहुत ही फ्रेजाइल होता था। जिसने भी SATA 1 यूज़ हुआ किया होगा उसको ये पता होगा, शायद कनेक्टर आपसे कई बार टूटा भी होगा, मुझसे टूटा है SATA 1 जब हम कनेक्ट करने की कोशिश करते थे तो कई बार वो इंटरफेस ब्रेक हो जाता था। एक बार मुझसे भी हुआ है और मदरबोर्ड डैमेज हो जाता है। तो ये ये SATA की कमी थी, SATA 1 की। SATA 1 जो रिवीजन था उसमें कमी थी, एक तो स्पीड की कमी थी, एज वेल एज ये जो कनेक्टर था वो बहुत ही फ्रेजाइल था। तो उसके अगले ही साल 2004 में SATA का दूसरा वर्जन रिलीज़ किया गया जिसका नाम है SATA 2, और उसकी जो मैक्सिमम बैंडविड्थ है वो बढ़ा के कर दी गई डबल, यानी कि 3 गीगाबिट्स पर सेकंड। अब आपको, आप इसे एग्जैक्टली बाइट्स में ट्रांसफर करो तो 384 मेगाबाइट्स पर सेकंड होता है, लेकिन जैसे ही SATA 1 में मैंने कहा बिल्कुल थियोरी वाली स्पीड प्रैक्टिकल वर्ल्ड में कभी नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे जो स्पीड मिलती थी मैक्सिमम स्पीड वो है 300 मेगाबाइट्स पर सेकंड। तो ये बहुत ही सक्सेसफुल SATA का वर्जन है, क्योंकि इस दौरान ये जब मैं ये, ये साल की बात कर रहा हूँ 2003 2004, तब तक मार्केट में एस एस डीज़ कंज्यूमर लेवल पे एस एस डीज़ कहीं भी नहीं थी, प्रोफेशनल लेवल पे डेफिनेटली यूज़ होती थी। और ये जो मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ आपको SATA और SATA ड्राइव, ये कंज्यूमर लेवल की बात कर रहा हूँ। प्रोफेशनल इंडस्ट्रीज़ में या सर्वर्स में ये इंटरफेस और या ये प्रोटोकॉल या ये जो ड्राइव्स है ये यूज़ नहीं होती है, ठीक है। उनकी ड्राइव्स अलग तो होती है, उनके इंटरफेस अलग होते हैं, एज वेल एज उनके प्रोटोकॉल भी अलग होते हैं। तो 2004 में दूसरा वर्जन रिलीज़ किया गया जिसमें स्पीड डबल हो गई और वो जो इंटरफेस है उसको भी इम्प्रूव करके, वो जो फ्रेजाइलनेस है उसकी वो दूर करके थोड़ा सा मजबूत हो गया कनेक्टर। लेकिन उसमें भी एक कमी थी कि कोई लॉकिंग मैकेनिज्म नहीं था SATA 2 तक भी। अगर आपके पास अभी SATA 3 है तो आपने देखा होगा कि उस पर एक लॉकिंग मैकेनिज्म मिलता है, आगे हम उसकी बात करते हैं। तो SATA 2 में ऐसा नहीं था, सिर्फ आप उसको इंसर्ट कर सकते हो जैसे आप नॉर्मल यूएसबी को करते हो, उसके ऊपर ऐसा कोई लॉकिंग मैकेनिज्म नहीं था। तो कई बार क्या होता था, जैसे थोड़ा सा केबल अगर खिंच गया, आप कुछ मेंटेनेंस कर रहे हो या कुछ भी, तो वो निकल जाता था, मतलब वहाँ पर लॉकिंग मैकेनिज्म नहीं था, तो सही से जो कनेक्टिविटी है वो नहीं बनती थी। और स्पीड जो है वो 3 गीगाबिट्स पर सेकेंड, 300 मेगाबाइट्स पर सेकेंड, ये बहुत अच्छी स्पीड थी, बहुत पॉपुलर था। इसका रीज़न यही था, मैं क्यों कह रहा था कि बहुत पॉपुलर है, क्योंकि उस वक्त एस एस डीज़ मार्केट में कहीं भी नहीं थी। जो भी ड्राइव्स थी हमारे पास, चाहे हम बूट ड्राइव बनाए या कोई और डेटा ड्राइव बनाए, कंज्यूमर लेवल पे एक ही ड्राइव अवेलेबल थी जिसका नाम है हमारी old school mechanical hard drive, traditional hard drive, ठीक है। तो हार्ड डिस्क ड्राइव के लिए SATA 2 की जो स्पीड है या SATA 2 इंटरफेस है वो भी मोर देन इनफ है। मैंने बहुत सारे अपने वीडियोस में कहा है कि अगर आपको वहाँ पे हार्ड ड्राइव कनेक्ट करनी है तो आपको SATA 3 की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको कोई भी एडवांटेज नहीं मिलेगा अगर आप हार्ड ड्राइव को SATA 2 पे लगाते हो या SATA 3 पे लगाते हो, आपको वहाँ पर कोई भी परफॉर्मेंस बूस्ट कुछ भी नहीं है, ऐसा इंप्रूवमेंट मिलेगा। तो हार्ड ड्राइव्स के लिए ये जो इंटरफेस है वो बहुत ज़्यादा अच्छा था और उस वक्त बहुत पॉपुलर हो गया, क्योंकि हार्ड ड्राइव्स मार्केट में थी, ऐसी हार्ड ड्राइव्स अवेलेबल थी 5400 आरपीएम वाली, 5900 आरपीएम वाली और 7200 आरपीएम वाली। कंज्यूमर लेवल पे ये तीन ही ड्राइव्स है जो मतलब मैक्सिमम जो स्पीड आप कहे या मैक्सिमम हायर लेवल की ड्राइव कहे तो 7200 आरपीएम। अब इससे ज़्यादा आरपीएम वाली जो ड्राइव्स होती है 10000 और 15000 वाली, वो होती है सर्वर बोर्ड में, ठीक है, सर्वर में यूज़ हुआ करती है और उसके लिए इंटरफेस भी जैसे मैंने कहा अलग यूज़ होता है, वो किसी और वीडियो में मैं समझाऊंगा।
तो SATA 2 बहुत पॉपुलर रहा, चार साल तक कोई नया SATA का थ्री, SATA 3 जो है वो चार साल के बाद रिलीज़ हुआ, तो चार साल तक कोई नया SATA का प्रोटोकॉल रिलीज़ नहीं हुआ, तो चार साल तक ये बहुत पॉपुलर रहा, बहुत ही सक्सेसफुल रहा और हार्ड ड्राइव के लिए बेस्ट है SATA 2, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे 2006-7 के बाद ये जो SSD नाम की एक जो ड्राइव है, आपको पता होगा, वो जब मार्केट में धीरे धीरे आने लगी कंज्यूमर लेवल पे, प्रोफेशनल लेवल पे तो डेफिनेटली बहुत उससे भी पहले यूज़ होती थी, लेकिन कंज्यूमर्स को कंज्यूमर लेवल पे ये मार्केट में आने लगी और जो नॉर्मल यूज़र है, नॉर्मल कंज्यूमर है, उसको जब SSD का धीरे धीरे पता चलने लगा कि भाई ऐसी भी कोई ड्राइव होती है और इसे हम लेते हैं, तो उस वक्त भी जो SATA जो SSDs आई थी मार्केट में, बिल्कुल फर्स्ट जनरेशन की SSD, वो SATA 2 पे ही वर्क करती थी। तो धीरे धीरे ये जो कम्युनिटी है, कंप्यूटर की कम्युनिटी, उनको ये लगने लगा कि ये जो ड्राइव है वो एक्चुअल अपना परफॉर्मेंस नहीं दिखा पा रही है बिकॉज ऑफ SATA 2। उसकी जो स्पीड है, मैक्सिमम स्पीड 3 गीगाबिट्स पर सेकंड, तो अच्छी से अच्छी क्वालिटी की, की भी अगर हम SSD होगी, उसको अगर हम SATA 2 पे लगाते हैं तो वो अपना एक्चुअल परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाएगी। और इसीलिए 2008 में SATA का तीसरा वर्जन रिलीज़ किया गया जिसका नाम है SATA 3, serial ATA 3, ठीक है। और उसकी जो मैक्सिमम स्पीड थी वो हो गई पिछले वाले से भी डबल, यानी कि 3 गीगाबिट से double, 6 gigabits per second on theories, ठीक है, यानी कि 768 megabytes per second on theories, on paper, लेकिन रियल में 600 मेगाबाइट्स पर सेकंड। अगर आप इसके बारे में पढ़ोगे तो ये स्पीड में बहुत बार बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, अलग अलग साइट पे अलग अलग स्पीड मेंशन होती है। इसका रीज़न यही है कि ऑन थ्योरीज कुछ स्पीड अलग अलग होती है और रियल वर्ल्ड में कुछ स्पीड अलग अलग होती है। तो ये जो वॉर है वो हमेशा चलती रहेगी, ये कभी एंड होने वाली है नहीं, इस पर डिबेट करने से कोई मतलब नहीं है। लेकिन ये आपको समझना पड़ेगा कि SATA 3 है, उसकी स्पीड डबल हो गई, उसमें जो मैंने कहा जो लॉकिंग मैकेनिज्म नहीं था वो भी इंप्रूव करके लॉकिंग मैकेनिज्म वहाँ पे बनाया गया। SATA 3 cable अगर आप देखोगे तो लॉकिंग मैकेनिज्म है उसमें, एज वेल एज जो इंटरफेस है, जो फीमेल पॉट है, उसको भी इंप्रूव किया गया और मजबूत किया गया। SATA 1 में बहुत ज़्यादा पुअर था, ये बहुत वीक था, SATA 2 में थोड़ा इंप्रूव हुआ और SATA 3 में उससे भी ज़्यादा इंप्रूव हो गया। तो आप अब कितनी भी बार उसे निकालोगे डालोगे तो भी वो टूटने के जो चांसेस है वो बहुत कम हो गए, ठीक है। और इसके साथ साथ जैसे मैंने कहा स्पीड डबल हो गई, तो अब जो SSDs आने लगी, मतलब SATA 3 अगर आपके पास SSD है और उसे आप SATA 3 पे लगाते हो तो आपको उसका एक्चुअल परफॉर्मेंस मिलेगा। SATA SSD वाले वीडियो में मैं बहुत अच्छे से ये समझा चुका हूँ। तो ये डिफरेंट डिफरेंट मैंने SATA के जो वर्जन थे मुझे आपको समझाने थे, और SATA 1 क्या है, SATA 2 क्या है, SATA 3 क्या है। अब इससे जो अगला वीडियो है वो आपको बहुत अच्छे से मैं समझाऊंगा। इसमें और भी क्लेरिफिकेशन जो SATA पे चाहिए मुझे, मुझे करना है या जो जिन यूज़र्स को समझना है मैं आपको समझाऊंगा। यहाँ पे आगे अभी अगर मैं समझाऊंगा तो वीडियो 18 मिनट तो ऑलरेडी हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सो आई होप कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी समझाया, जो भी सिखाया, आपको सब कुछ सही से समझ में आ गया होगा। लेकिन फिर भी अगर कुछ इश्यू है, कुछ नहीं समझ में आया है, कुछ भी कन्फ्यूजन है तो मुझे पूछिए, मैं आपको उसका सेटिस्फाइंगली आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगा। I will definitely see you guys later in my next video. So till then take care guys, learn more and spread the knowledge. Thank you so much.